पिंस और फॉर एक ऐसा टॉपिक है जो इंपॉर्टन तो बहुत है बट इसको समझने में दिक्कत होती है आज की इस क्लास के बाद आपको ऐसी कोई प्रॉबलम होने वाली नहीं है और हाँ थोड़ी देर हुई मुझे एक नया कॉंटेंट फिर अपलोड करने में इस चैनल पे इस वीडियो के साथ जो मैं आज आया हूँ तो थोड़े देर से आया हूँ उसके लिए very sorry और हाँ एक reason भी है इसका के एक standard जो मैंने set कर रहा है इस चैनल का उसको maintain करना बहुत बड़ी responsibility है कि जो भी topic आपके सामने आए वो अब तक का पढ़ाये गया सबसे wonderful तरीका हो और सबसे आसान लगे इंडिया का एक एक learner अगर since for पढ़ना चाहता है तो वो सीख जाए यह मेरी कोशिश होती है इसलिए देर हो गई चलें शुरू करते हैं आज किस class को सबसे पहले कि हम since और for use कहां करते हैं इसके कुछ examples मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ सबसे पहल वो यह है कि सामान ने था यानि generally since और for का परियोग present tense और perfect continuous tense के साथ होता है यानि perfect tense का मतलब यह है कि आप इसका use present perfect tense के साथ भी कर सकते हैं past perfect tense के साथ भी और future perfect tense के साथ भी और perfect continuous का मतलब यह है कि आप present perfect continuous Past Perfect Continuous या फिर आप Feature Perfect Continuous के साथ भी इसका यूज कर सकते हैं वहाँ पर आप Since या For लगा सकते हैं और कैसा होगा sentence Since और For लगा देने के बाद ये अगली स्लाइड में आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है For example, Since देखो ये Perfect Tense में है ना I have walked बीन नहीं लगा हुआ है देखो अब ये आप अगर मुझसे पूछते हो Sir, What is the difference between Perfect and Perfect Continuous? तो देखो आम भाशा में समझो Perfect और Perfect Continuous का बीच का जो difference है वो ये है कि इस वाले में वर्ब का 3rd form आता है इस वाले में वर्ब का 4th form आता है इस वाले में have, have के साथ वर्ब का 3rd form आता है और इस वाले में ये जो have और have है अपने साथ बीन लगा लेता है has, have के साथ बीन आता है तब वर्ब का 4th form आता है फिर हमें कुछ sentences देखना है यहाँ पर I have walked here ये since का example दिखा रहा हुँ मैं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि देखो, इन sentences में since क्यों लगा आप गौर करना इस पे और इन sentences में for क्यों लगा, in today's class हमें वही सीखना है और जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ बड़ा wonderful होने वाला है और honestly आप में से एक-एक सीख जाएंगे guarantee इसकी I have walked here since 2010, मैंने यहाँ 2010 से काम किया है They have been living here since Sunday उन लोगों ने, मतलब वो लोग यहाँ Sunday से रह रहे हैं Sharma जी has been living in Delhi since 2015 Sharma जी दिल्ली में 2015 से रह रहे हैं और अगर हम फॉर की बात करें तो we have been staying here for few days हम लोग यहाँ कुछ दिनों से ठहर रहे हैं She has been living in London for 5 years वो लंदन में 5 सालों से रह रही है I have been waiting for 6 hours मैं 6 घंटे से इंतजार कर रहा हूँ यह आपके सामने sentences है But the question is सबसे पहले आज की स्क्लास का मेरा title ही है Since for, since for का trick उसके लोचे को दूर करना है यह 2010 है तो since लगा Sunday है तो since लगा 2015 है तो since लगा और few days है तो for क्यों लग रहा है 5 years है तो for क्यों लग रहा है 6 hours है तो for क्यों लग रहा है जबके यह भी time expression है यह भी यह भी और यह यह और यह भी time expression है Then why is this discrimination ऐसा भेदभाव का है भाई कि इसके साथ हम since लगाएंगे और इसके साथ हम for लगाएंगे reason है reason है सबसे पहले अगर हम literal meaning की बात करेंगे if we talk about literal meaning of since and for कि भाई मेरे since का क्या मतलब होता है for का क्या मतलब होता है in Hindi अगर हम Hindi equivalent की बात करेंगे since for के तो इसका मतलब होता है से अब मैं पिछले sentence में आपको ले जाता हूँ आपने गौर किया होगा देखा होगा सुना होगा मैंने क्या कहा 2010 से Sunday से 2015 से कुछ दिनों से 5 सालों से 6 घंटे से तो ये जो से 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 है ना इस से के लिए since भी लगा यहाँ पर ये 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 since भी लगा यहाँ पर ये since भी लगा यहाँ पर और उसी के लिए ये for भी लगा यहाँ पर तो since और for दोनों का literal meaning से होता है Hindi में और एक चीज़ और जब since for के बाद time आता है हलाके आप देखते हो कि since का मतलब क्या होता है चूंकि भी होता है क्यूंकि वो नहीं आया since he didn't come मैं हमेशा तुम्हारे लिए हूँ I'm always there for you क्यों नहीं I'm always there for you मैं हमेशा तुम्हारे लिए हूँ since, चूंकि वो नहीं आया since he didn't come, आज, today क्या कल नहीं है since he didn't come yesterday तो कहने का मतलब है since for for का तो और भी use दिख रहा है न but clarity यहाँ पे मिल गई यहाँ पर यह concept आपका clear हो गया कि since for के बाद जब time आता है न तो हिंदी में इसका मतलब save होता है save होता है condition है there should be time since के बाद यह सब यह सब जितने भी दिख रहा है न इस side में सब time expressions है all these are sorry sorry थोड़ा साफ लिख दूँ बट बोल ला हूँ न मैं आप समझ जाना लिखना गंदा आता है बट पढ़ा ठीक ठाक लेता हूँ यहाँ देखो time expressions है all these are time expressions since morning, since childhood, since 2005, since February since, sorry, for 10 years, for 5 days, for 6 hours तो यह सब time expression है और इधर 3 से अब देखो सब का मतलब since morning, सुबर से since childhood, बचपन से since 2005, 2005 से since February, February से for 10 years, 10 साल से for 5 days, 5 दिनों से for 6 hours, 6 गंदे से बट लेकिन ऐसी क्या वज़ा है कि इसके साथ since लगा और इसके साथ for लगा हमें तो यह सीखना है हमें तो यह जानना है एक छोटा सा analysis यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं हम लोग करने वाले हैं एक छोटा सा analysis क्या करने वाले हैं? देखो यहाँ पर वह दो दिनों से बीमार है और अगला sentence है वह संडे से बीमार है तो वह दो दिनों से बीमार है इसके English क्या होगी? मैं लिख देता हूँ He has been ill यह sick for two days ठीक है? और ऐसा है वह संडे से बीमार है ठीक है? He has been ill since संडे देखो यहाँ पर अगर इस वह को अगर इस वह को हम वे लोग कर देते हैं तो ज्यादा क्लेर हो जाएगा राइट? अगर हम इस वह को वे लोग कर दें तो क्या हो जाएगा? They have been ill since Sunday वे लोग संडे से बीमार है वो संडे से बीमार नहीं है समझो यह वे लोग है अब एक बात बतो आप मुझे यहाँ पर जो आपने गौर किया सबसे पहली चीज कि इसमें हैज लग रहा है और इसमें हैव लग रहा है तरह के संडें को बनाने के लिए पहले आपको हैज और हैज पर कमांड करना पड़ेगा यह पहली चीज है दूसरी चीज किया है कि जब दो दिन हुआ तो यहाँ पर फॉर लगा और जब तंडे हुआ तो यहाँ पर सिन्स लगा तो नि फिन पर भर और सिन्स का यूज तो कि आफ आट एश वर फॉर जिएज पर होव फूर शिंस यूज This is the first thing. And the second thing is that you have to learn the use of since and for, that where we have to use since and where we have to use for. And in the very next slide, I have talked about the same. अगली slide में मैंने यही बात की है कि अब आपको यह करना है. करना यह है कि present perfect tense और past perfect continuous, present perfect tense और present perfect continuous tense के structure को समझना है. सबसे पहले present perfect tense और present perfect continuous tense के structure को समझना है. और दूसरी चीज़ यह है कि have, have और since for के use को भी जानना है. क्योंकि पहली ही slide में मैंने यह बात कर लिया था आप लोगों से कि present perfect tense और perfect continuous tense में since और for लगता है. तो अब देख लो, perfect tense का यह जो क्या बोलते हैं, format है, वो यही होता है कि उसमें verb का third form होता है. और अभी चुके मैंने specific present को जो है focus किया है, तो हम यहाँ पर has और have का use करेंगे, यह present perfect tense की बात कर रहा हूँ मैं. हाँ, अगर आपको शौक है कि आप past perfect tense का का काम करें, तो आप subject plus had plus v3 कर देंगे, बस बाकी सब सेम हो जाएगा. देखो, यह common, यह common, यह common, बस have-have आपका na head में convert हो जाएगा, right? जैसे, मैंने उसे बहुत दिनों से नहीं देखा है, I have not seen him for a long time. यह present perfect है, I have not seen him, मैंने उसे नहीं देखा है, अब चलो यहाँ पर. तो सबसे पहला काम क्या करना है, और हाँ, एक चीज़ और, इसके साथ क्या लगेगा, तो इसके साथ लगेगा या तो since, या तो for, और फिर उसमें time expression, और फिर उसमें time expression, क्या? लास्ट में since for लगा के time expression लगा दो, तो आपको पहले सीखना पड़ेगा since for का use कहां पे करेंगे हम. तो where shall we use, ठीक है, ठीक है, अब हम present perfect continuous tense की तरफ आते हैं कि इसका structure कैसा होता है, तो present perfect continuous का जो structure होता है, सबसे पहले उसमें subject आता है, फिर has been आता है, या have बीन आता है, फिर verb का चौथा form आता है, उसके बाद अगर other words है sentence में तो वो आता है, और last में since for के साथ हम कोई time expression, लगाते हैं, अब एक चीज जो यहाँ पर important है, जो आपको जाननी है, वो ये, वो ये, कि हम सबसे पहले have और have कहाँ पे लगाते हैं, तो मैंने आपको एक trick दिया था, याद करना, आप अगर नहीं देखा है, तो आयरुवेद trick हमारा आप देख लेना, आपके have की problem solve हो यहाँ देखो, आयरुवेद का मतलब होता है, आयरुवेद का मतलब होता है, आयरुवेद में have लगता है, पहली चीज और आयरुवेद को छोड़ करके अब जो बचता है, उनमें बस singular और plural समझना होता है, अगर singular है तो has लगा दो, अगर plural है तो have लगा दो, ठीक है, जैसे अगर हम he की बात करें तो singular है, she की बात करें तो singular है, it की बात करें तो singular है, किसी नाम की बात करें, like sonam, तो यह singular है, बट अगर इसके साथ किसी और को मिला दें, तब फिर plural हो गया, तो फिर हम have लगाएंगे, राइट, तो यह has और have क प्रॉब्लम आपकी solve हो गए, यहाँ has been, और जो have, have का मामला है, वही has been, have been का मामला है, तो has been, have been आपका clear हो गया, solve हो गया, अब यहाँ पर हम वर्ब का कोई च्वासा फॉर्ण देंगे, और हाँ एक चीज़ का ख्यार लखेंगे, कि time expression, time expression आएगा, उसके पहले अगर since for होगी, तभी उसकी हिंदी मिनिंग से होगी, ठीक है, आगे चलो, सुबह से, शाम से, यह sentence में लगा होना चाहिए, अब क्या है, किताबों का एक लोचा, जब भी हम since or for को किताबों से सीखने जाएंगे, तो मैंने आप से अपने पहले lecture में प्रॉमिस किया था, कि देखो, म मेरे जो lectures होते हैं, बुकिश नहीं होते, बुक से थोड़ा different पढ़ाऊंगा मैं, जब ही motivation का standard maintain रहेगा, मैं इसी कोशिश में हूँ, कि कुछ नया आपको हर एक topic में मिले, और वही taste आपको यहाँ पर मिलेगा, यह जो देख रहा हूँ, किताबों का एक लोचा, मैंने से, कि point of time और period of time यह दो words मिलेंगे आपको, और वहाँ यह mention होगा, कि point of time में since लगाएंगे, period of time में for लगाएंगे, to be honest, इमानदारी से बोलना, कसम से, अगर मैं यह बोलूँ आपको, या कोई आपको यह बोले, कि point of time में since लगादो, period of time में for लगादो, आप समझोगे, आ उसको कितना भी explain कर दे, अच्छी भाशा में explain कर दे, अच्छी language में explain कर दे, आप नहीं समझोगे, point of time क्या होते है, और period of time क्या होते है, लगबग सबको लगता है ना, दोनों सेम ही चीज़े, और, और वो गलती कर देते, since और for के use में, इसलिए मैंने इसका एक trick बनाया, और इस trick का नाम है, सालों trick, ठीक है, सालों, अब ये नहीं की है, बोल देना किसी को, ये trick का नाम है, सालों trick, ठीक है, अब देखो, ये सालों trick क्या है, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, अगर मैं एक सवाल करूँ आपसे, physics का question, ये बताओ, time का smallest unit क्या है, आप बोलोगे सेकेंड है, ठीक है, तो हम अगर ये बोलते हैं, ये बोलते हैं, सेकेंडों, मिन्टों, घंटों, ठीक है, क्या है, सेकेंडों, मिन्टों, घंटों, महीनों, घंटों के बाद भी रहां दिनों, महीनों, एंदेन सालों, ठीक है, सेकेंडों, मिन्टों, घंटों, दिनों, महीनों, सालों, या अगर हम यूनिट की बाद करें, तो यूनिट क्या है, ये मैंना ऐसे समझने के लिए बता है, वो ट्रिक मेंटेन करने के लिए, क्योंकि हम फिर एक की बात कभी तुना है वो एक सेकंड से खड़ा है एक घंटे से खड़ा है एक महीने से खड़ा है होता है बहुत कम लेकिन जादे दर क्या होता है दो दिनों से चार घंटे से पांच महीने से दस सालों से आठ महीनों से ये तो अगर सबको मेंटेन करना है ह हिंदी में तो क्या करना होता है? कुछ नहीं, इसको second कर दो, minute कर दो, इसको घंटा कर दो, इसको दिन कर दो, इसको महीना कर दो, इसको साल कर दो, यह बहुत छोटी चीज़ है, इस पर बहस नहीं करनी है हमको, हमको असल बहस करना है इस बात पे, कि अगर आप जो time बोल रहे ह उस time में ये सारे words आ रहे हैं, तो for लगा दो, अगर उसमें बादापता second का word लगा हुआ है, तो आप उसमें for लगाओ, अगर वहाँ पे लगा हुआ है, दो second से कोई काम को कर रहा है, आँख बंद करो और सीधा for लगा दो उसमें, just close your eyes and use for, अगर उस sentence में minute या minटों word लग हुआ है, for लगाओ, और लगाओ, जैसे दो second से, तीन मिंटों से, चार घंटों से, पाँच दिनों से, छे महीनों से, साथ सालों से, अगर आपका sentence ऐसा है, कि उसमें क्या, secondों, मिंटों, घंटों, दिनों, महीनों, सालों लगा है, then you have to use for, तब आपको for use करना है, और हाँ, अगर हम उसके point की बात करें, exact इस time की बात करें, कि दो second पहले कितना बज़ रहा था, और तब कोई बंदा ये बोले, कि 10 बज़ के 11 मिनट, 12 सेकंड था, तब मेरे भाई, इससे पहले sentence लगा देना, वो यहाँ खड़ा है, कब से, since 10, 11, 12, 10, 11, 12, 10 बज़ के 11 मिनट, 12 सेकंड थे, और वो 2 सेकंड से खड़ा है, तो फिर 4, 2 सेकंड कर दो, हाँ, ये देखो, 3 मिनट पहले, exactly, कितना बज़ रहा था, 11 बज़ के 13 मिनट हो रहा था, तब ये, इसमें sentence लगेगा, इसमें sentence लगेगा, 4 घंटों से कोई किसी काम को कर रहा है, खेल रहा है cricket, he has been playing cricket 4 घंटों से, जैसे ही घंटों वर्ड देख लिया, आँख बंद करके 4 लगाएंगे, इन में से किसी भी वर्ड पे नदर पढ़ जाए, इन में से किसी भी वर्ड पे नदर पढ़ जाए, 4 लगा देना, और अगर इस पे नदर ना पड़े, अगर इस तरह से हो, जैसे 4 घंटों की बजाए, 4 एम, या कोई 4 पी एम बोल ला हो, या 4 ओ क्लॉक बोल ला हो, चार घंटा पहले कितना बज़ रहा था, ये देखो, तो 4 बज़ रहा था, या 4 एम सुबा का 4 बज़ रहा या सीधा सीधी 4 बज़ रहा था, आप इसमें सिंस लगा दो गए, पाँच दिनों पहले, अगर कोई ये बोल ला है, कि वो पाँच दिनों से तुमसे कॉंटाक्ट करने ही कोशिश कर रहा है, वो पाँच दिनों से विस्तर पे पड़ा हुआ है, भीमार है, तो आप वहाँ पे फॉर लगाओ, दिनों आ गया, लेकिन पाँच दिन पहले का कोई नाम ले ले, कि भाई, वो फ्राइडे से तुमसे कॉंटाक्ट करने की कोशिश कर रहा है, वो तुमसे संडे से कॉंटाक्ट करने की कोशिश कर रहा है, वो संडे, मंडे, टीस्डे, वेंस्डे, थर्स् तो वहाँ पे हम सिंस लगाएंगे, अगर कोई ये बोले कि मैं छे महीने से इंग्लिश तीख रहा हूं, तो I have been learning English for six months, but अगर कोई बंदा ये बोले कि नहीं, छे महीना पहले मई था, छे महीना पहले मार्श था, छे महीना पहले जैनवरी था, छे महीना पहले फैब्रूरी था, कोई अगर ये बोले ना, तो वहाँ पे आग बंद करके सिंस लगा देना, मतब किसी भी महीने का नाम ले ले वो, च गर उन कोई रहा रहा हूँ बहुत सारे लोगों को पता है क्या लगता है को अगर यह एक है रहा हाँ अरे वो तो बोली रहा है कि दस साल से रह रहा है तो fix time बोल ला है ना मेरे भाई fix time नहीं है वो 10 साल पहले कौन सा साल था यह certain नहीं है न उन्यवाले को certain नहीं लगेगा exactly हाँ अगर कुई यह बोलता है कि भई मैं 2010 से दिल्ली में रह रहा हूँ 2015 से दिल्ली में रह रहा हूँ यह सार्टन है और कोई तो एकदम प्रो निकलता है मैं 16 नवंबर 2015 से दिल्ली में रह रहा हूँ तो उसमें तो सिंस लगना ही है फैर मदाक्ता वो कहने का मतलब यह है कि सिंस हम लगाएंगे जब यह वर्ड नहीं होगा घंटो मिंटो सालों दि यह कहे कि 2010 से 2015 से 2017 से 1900 अब पूरे जितने 2022 तक जो बोलना है वो दौफ तिंस लगा उसमें इसके बाद क्या होता है अब शताबदी होती है डिकेर्द होते हैं तो वहाँ पे क्या है कि आप जैसे हमान लिए सदियों से यह परंपरा चली आ रही है तो सदियों से इस नहीं है 4 centuries लगाएंगे 4 centuries अब अगर कोई यह कहे कि मैं घंटों से तुमसे contact करने की कोशिश कर रहा हूँ certain नहीं है 4 hours तदियों से यह बुराई समाज में रायज है चल रही है तो हम क्या बोलेंगे 4 centuries ऐसे बोलेंगे या secondों से 4 seconds, minutesों से 4 minutes, घंटों से 4 hours जैसे वो घंटों से phone पे बात कर रही है तो she has been talking on the phone 4 hours होगा वाँ पे दिनों से 4 days, महीनों से 4 months, सालों से यह बेकार पड़ा हुआ है कमरा तो 4 या घर, 4 years, 4 years लगाएंगे बट अगर यहाँ पर सालों पहले किसी का बच्चपन ना आ रहा है अब यहाँ पर यह तो आपने सीख लिया, since for के use में कुछ certain words हैं जिनके साथ since ही लगता है other words सीखो आप लोग अब यहाँ पर other words for since and for since and for अगर इस तरह बहुत बहुत दिनों से अगर यहाँ पर वीक्स हफतों से यह गेट खुला नहीं है for weeks अगर इस तरह बहुत बहुत दिनों से for a long time यह for many days अगर इस तरह के इस तरह के यहाँ पर अगर से के लिए अगर since और for लगाना हो तो इन सब cases में हम for लगाएंगे और in cases में हम since लगाएंगे पता है किन cases में अगर ऐसा हो 2004 से sorry अगर ऐसा fixed time expression हो like बच्पन से childhood तो हम since लगाएंगे यहाँ पर अगर ऐसा हो सुबह से morning से तो यह certain है यहाँ पर हम since लगाएंगे अगर ऐसा हो शाम से certain time है अगर ऐसा हो कल से since yesterday पिछले महीने से last month जब से उनकी पिता जी मरे his father died सबसे इसी की बजाए कोई बोल दे दो महीने से तो वहाँ पर फॉल लगाएंगे बड़ जब कोई काम हो गया और exactly उस time से अभी तक तब वहाँ पर हम since लगाएंगे बच्पन से since childhood सुबह से since morning शाम से जैसे वो बच्पन से तुतला रहा है has been, has been stammering, stammering since childhood बच्पन से हकल आ रहा है has been stuttering, stuttering, s-t-u-double-t-e-r since childhood तो ध्यान लखेंगे, इसका ख्यार लखेंगे हम कि अगर यह सब words आते हैं, childhood morning, evening, yesterday, last month, his father died, इस तरह का तो हम since लगाएंगे, और for हम कब लगाएंगे, जब ऐसा for hours, for centuries, for weeks, for a long time, for many days इन सब cases में हम for लगाएंगे, उसको पढ़ेने के अलावा extra हमने यह पढ़ा है आपको और अब सिर्फ और सिर्फ since और for की एकदम बढ़िया वाली practice आपको करनी है आपको यह जो कुछ feelers दीख रहे हैं आपे, इन सब जगों को भरना है you have to use only since and for, कहां पर since लगेगा, कहां पर for लगेगा the very first sentence in front of you, in front of your screen is Mr. Sharma has been walking in this school, Mr. Sharma इस school में काम कर रहे हैं 2010 से तो अब इस 2010 से के लिए हम since लगाएंगे या for लगाएंगे तो देखो 2010 से यह ऐसा तो नहीं है ना के 10 सालों से नहीं, साल का नाम ही दिया हुआ है बादाफता, हम यहाँ पर since लगाएंगे अब देखो years आ गया, सालों आ गया, 10 years, attack से for लगा दो सालों आ गया, for लगा दो, trick बताया था ना, सालों ट्रिक, देखो यहाँ स्तुबह से, अब यह भी मैंने बताया कुछ अगर certain word हो, तो वहाँ पर उसमें से morning भी था लगाते हैं, क्या लगाते है, since, सालों क्या लगाते हैंगे, for चलो, बढ़ते रो, बढ़ते रो यहाँ आगे, अगली slide है, इसमें भी ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा, ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा, लॉंग टाइम, बहुत दिनों से, कुछ certain word बताया है न मैंने, उसमें से, यह भी है, बाइस सालों से, फिर से सालों आगे, हम यहाँ पर फॉर लगाएंगे, और क्या जून से, the over time, certain है, जून से, तो यह मैंने कहा था, किसी भी महीने का नाम ले लो, किसी भी साल का नाम ल लगेगा, यहाँ भी सिंस लगेगा, चलो आगे बढ़ते, the next, अगली स्लाइड है, अहाँ, अगली स्लाइड में मैं आपको अनाउंस करने वाला हूँ, आपके लिए बक्रईद उफर, आपको पता है कि मैं अभी जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ, वो इंडिया का ही नहीं, वर्ल्ल का सबसे बड़ा speaking course होने वाला है, क्योंकि एक समंदर है, जो आपको दिया जा रहा है, एक क्या बोलते हैं, एक कोजे में समा कर, एक प्याले में समा कर, एक ऐसा English speaking course आपको थमाया जा रहा है, जो थमाया नहीं, जो आपके लिए तयार किया जा रहा है, ज जो आपको एक fluent speaker बना देगा, जो आपको एक writer बना देगा, जो आपको scholar बना देगा, जो आप जो चाहेंगे English में कर सकते हैं, whatever you want you can do, आप उसके बाद grammar भी पढ़ा सकते हैं, आप spoken भी पढ़ा सकते हैं, आप trainer बन सकते हैं English के बाद आप तो उससे, और वो बताऊंगा मैं उ course की क्या खुबी है, लेकिन अभी जो बकरीद का time चल ला है, तो अभी हम offer announce कर रहे हैं, अपने हर एक course में, तो हमारा जो course है, Motivelish app को आप जब play store से डाउनलोड करेंगे, तो वहाँ आपको diamond English speaking course दीखेगा, सच्छ में diamond है वो course, 8 से 13 July, 8 आज है, आज से 13 July तक, you are having 5 days to grab that offer, उस offer को grab करने के लिए, और वहाँ आपकी किन-किन demand को fulfill करा जाएगा, आपकी किस-किस problem का solution है, अगर आप English बोलना चाहते हैं, आपको English समझ में नहीं आ रहा है, कि कहां से शुरू करें, तो और आप course कर-कर के ठक गए हैं, कि भाई, बार-बार जोईन किया, बार-बार content, the most affordable, और सबसे बड़ी चीज, कि हम जो दे रहे हैं न इसमें, वो आप यकीन नहीं करोगे, चार महीने की recorded class के access के साथ, एक महीने की live class free, 499 का course दिख रहा है न, यह मैं दिखा रहा हूँ कि यह ऐसा दिखेगा आपको, आप जब app डाउनलोड करोगे न, तो store में यह course ऐस दिखेगा, display उसका, मदब उसका कुछ ऐसा होगा, interface, और admission चल ला है इसमें, 499 के course को, हमने सिर्फ 5 दिनों के लिए 399 कर दिया है, पूरे एक महीने के बाद यह offer आया है, तो आप दोनों हाथ से grab करो इस offer को, admission चल ला है, app डाउनलोड करके आप उसको join कर लो, बकरीद offer and the course will be of 399 only, सबसे बड़ी चीज़ है कि course के completion के बाद, जैसे ही recorded class आपकी खतम होती है, अब आपको, sir, live classes मुझे कब मिलेंगी, तो आपको join कर दी live class नहीं मिलेगी, आपको जो वो content दिया जा रहे है, आप उस content को जो पढ़ लेंगे, तो कुछ-कुछ test होगा आपका उसमें, like आपको कोई speech बना के उदर से भेजनी होगी, आपके साथ one and one communication होगा, कुछ conversation आप से किया जाएगा, जो आपके syllabus में है already, वहाँ पर जो पढ़ाया गया है, एक temporary round होगा, कोई topic आपको दिया जाएगा, जो चीज़ें है already उसमें, वो आपको दी जाएंगी, अगर कुछ-कु वो decide करेगी, academy आपकी, कुछ-कुछ आप कर लेंगे, तो आपको बादापते एक trainer दिया जाएगा, और पड़े एक या दो घंटे की live class एक महीने तक मिलेगी आपको, आप जब उतना करके आएंगे, और फिर live class लगातार एक महीने मिल जा है, वो भी corporate trainer से, तो आप अंदाद प्रिया को सिखाना है, इंग्लिश जो सीखना चाहते हैं, और उनसे सबसे कम फीलेनी हैं, और सबसे बड़ा content देना है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कि किताबों को बेचते हैं, दो हदार वड़े, चलो ठीक है भी इस course को sell कर दो, एक हदार उसमें, मदब दो-चार सो इडियम्स और फ्रेज हैं, बस उसी के नाम पर किताबें भी करीं, और लोग ले रहें, शौक से ले रहें, ये दो-धार speaking sentences हैं, एक-धार speaking sentences हैं, daily use के, चलो भी इसको बेचो, आपको पते हैं, ये सारी चीज़े मेरे course में free हैं, इचन everything, course का हिस्ता हैं वो, चलो ठीक है, व video के form में भी मिलेगा, video के form में भी मिलेगा, test के form में भी होगा, और सबसे बड़ी चीज़, हमारे ये बहुत visible है, contact करना academy से, बहुत सारी academy क्या करती हैं, आप email के थुरू contact में रहते हो, धंग से communication हो नहीं पाता, हमारी academy में ऐसा नहीं है, बादाबता आपके application में chat section होता है जहां आप अपनी किसी भी problem को वहाँ पर chat में लिखते हैं, और 24 into 7 हमारे वहाँ पर technical team के बंदे होते हैं, जो आपको support देते हैं, और अगर course join करना है, तो बहुत सारी जोंको आप जो और direct app पर purchase करो, बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है, या फिर वो जब उन्हें contact करना होते हैं, तो email की थुरू contact करना होते हैं, हमारे ऐसा नहीं, बहुत feasible है, आपको हम कुछ numbers प्रवाइड कर रहे हैं, आप इन numbers पे call करके भी हमारे representatives से आप बात कर सकते हैं, चले, अब हम random practice करते हैं, course के बारे में सारी चीज़ें बता दी मैंने, आप लोग जाएं, प्ले चार महीने में, 10,000 प्लेस लडने उस course को जॉइन कर रहे हैं, आप पीछे मत रहें, just go and join the course, देखो यहां, उतने जॉइनिंग के बाद भी हम 4.8 rating रखते हैं, आप पढ़ोगे ना content आपको अंदाधा लग जाएगा, बहुत दिल से उस project पे काम कर रहे हैं, दिन रात उसी म में लगे हम, diamond speaking course को real diamond बनाने में, और fees 399, 399 में 5 मेना 80 रूपीज परमन्त हुआ, अंदाधा लगा एक महीने की live class भी है, बढ़ते हैं आगे, मैं बहुत देर से यहां खड़ाओं, random practice 1, I have been standing here बहुत देर से, मैंने क्या बोला था, बहुत देर से के लिए हम क्या use करेंगे यह certain है, बहुत देर से, नहीं, for लगाएंगे, क्या होगा, for a long time, for a long time, I have been standing here for a long time, हम लोग इत शेहर में 2010 से रह रहे हैं, we have been living in this city 2010 से, सालों, घंटों, दिनों, महीनों, हफ्तों यह दिया हुआ है, नहीं, बल्कि यह साल का नाम दिया हुआ है, 2010 से, तो हम यह आपर scenes लगाएंगे, we have to use scenes 2010, वो चार महीने से अंग्रेजी सीख रहा था, sorry, दिनों, महीनों, सालों, घंटों, आ रहे, आख बंद करो, for लगा दो for four months, अब चलो, आगे बढ़ते हैं, हाँ, अब इसको पहले एक बार practice कर लेते हैं, मैं बहुत देर से यहां खड़ा हूँ, I have been standing here for a long time, हम लोग इस शेहर में 2000 दस्ते रह रहे, we have been living in the city since 2010, वो चार महीने से अंग्रेजी सीख रहा था, हाँ, मैंने का ना past भी आएगा इसम English, he had been learning English, क्या है चार महीने से for four months, अब यहां पर देखो आप, वे लोग कल से एक कार खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, तो यह लोग है ना तो दे हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, दे, और दे में लगेगा, have, has नहीं लगेगा, they have been trying to buy a car, they have been trying to buy a car, कल से, अब यह कल फिक्स है, यह घंटो, मिन्टो, दिनो, हफ्तों, सालों, यह सब नहीं है, यह क्या हो जाएगा, since, since, कल से, yesterday, तो मैंने क्या कहा था, morning हो, evening हो, है ना, yesterday हो, इन सब cases में हम वहाँ पर since लगाते हैं, अगला कशिश 2020 से MBBS कर रही है, कशिश has been doing MBBS 2020 से, अब यहाँ पर 2020 जो देख रहाँ आप, यह ऐसा तो नहीं, यहाँ पर महीनों, घंटों, दिनों, हफ्तों, सालों, यह वाली बात है, सर्टेन नहीं है, 2020 fix time है, जब time fix होता है, then we use since, यहाँ पर हम since 2000, उसका नाम है साल का, तो वहाँ पर हम since लगाएंगे, रोहन सोमवार से बीमार है, यह बताओ time fix है या नहीं है, fix है, सोमवार से बता रहे हैं वहाँ पर, तो सोमवार से क्या use करेंगे हम since, since, since Monday, हाँ, अगर ऐसा होता, कि सोमवार से ना बोल करके, पांच दिन से बीमार है, अगर यह होता, तो फिर इस case में, हम for use करते, और sentence आगे बढ़ते हैं, the next one, the next one, अगले sentence की तरह बढ़ते हैं, मैं 2010 से अंग्रेजी सीख रहा था, 2010 से, since 2010, साल का नाम है, मैं सुबह से तुम्हारे बारे में सोच रहा था, I had been thinking about you, सुबह से, यह fix है, since morning, मैंने का ना, कुछ word fix होते हैं, उनमें से एक यह भी है, वो पिछले दस दिनों से, दिनों आ गया, और पिछले है, तो last लगा दो, last 10 days, और इस से पहले हम क्या लगाएंगे, since या for, तो for हो जाएगा, दिनों, for, for last 10 days, अगला, शुकरवार से बारिश हो रही है, it has been raining, it has been raining, शुकरवार से, इसमें हम since लगाएंगे, क्योंकि यह दिन का नाम ह हो गया, since Friday, शुकरवार से, वो सुनीता को दो घंटे से फोन कर रही है, she has been calling to सुनीता, दो घंटों, दो घंटों से, या दो घंटे से, ठीक है, तो यहाँ पर हम for use करेंगे, for two hours, क्या हो जाएगा, for two hours, दो घंटों से, अब चलो, अगला है, राजु बच्पन से किताब प fix time होता है, यहाँ पर हम since लगाते हैं, सुबा से, शाम से, कल से, बच्पन से, है न, यहाँ पर हम since का use करेंगे, चलो, आगे बढ़ते हैं, the next one is random practice, five, हम लोग लंबे समय से सामाजिक बुराईयों से लड़ा रहे हैं, we have been fighting against social levels, सामाजिक बुराईयों से, social levels, we have been fighting, हम लोग लड़ा रहे हैं, against social levels, सामाजिक बुराईयों से, लंबे समय से, तो क्या हो जाएगा, for a long time, for a long time, मैं सुबा से एक पत्र लिख रहा था, सुबा से fix time है, since morning, since morning, यह सर्ट है न, बिल्कुल, 15 मिनट से, fix नहीं है, ऐसा नहीं कि 10 बचके 15 मिनट से, सीधा ह तो मिनटों से, घंटों से, हम फॉर लगाते हैं, क्या हो जाएगा, I have been eating for 15 minutes, क्या हो जाएगा, for, for 15 minutes, for 15 minutes, the next question, अगला है, वे दो घंटे से हौकी खेल ले, they have been playing हौकी, दो घंटे से, घंटा है, हम यहाँ पर फॉर लगाएंगे, for two hours, for two hours, उसका reason यह है, कि आपको मैंने पहले ही बता है, घंटों मिनटों सालों वाला ट्रिक, यह देखो, घंटों से, सालों से, सब में four लगेगा, सालों, तो साल की English year, सालों से four years, कोहली लंबे समय से भारत के लिए खेल ला है, कोहली has been playing for India, अब यह जो है न, लंबे समय से, certain नहीं है, अगर यह होता, अगर उ 2010 में जुआइन करा है, 2010 से, तो फिर सिंस 2010, 2012 से, सिंस 2012, यह अगर मैंचन हो, 2015 से, सिंस 2015, बट अगर कोई यह बोले, लंबे समय से, four लगाते हैं, for a long time, चलो next, अगला question है, मैं दिल्ली में 10 साल रहा, यह यह यह, I lived in Delhi, simple past न भी four use करते हैं generally, I lived in Delhi for 10 years, for 10 years, 10 साल, 2 घंटा, बहुत दिन, सब में four लगेगा, she has been here, वो यहाँ है, सिर्फ इतना ही हैं कि वो यहाँ है, she has been here for two hours, for two hours, मैं बहुत दिनों से मैंना अख़बार नहीं पड़ा है, I haven't read the newspaper, बहुत दिनों से, for a long time, for a long time, आपकी ये वीडियो यही पर end होती है, और फिर मुलाकात होती है, आपसे अगली वीडियो में, उमीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा, मैंने बहुत honesty के साथ, बड़ी मेहनत से, इस lecture को आपके लिए प्रिपेर किया था, आप समझ गया होंगे, और अगर समझ में आय दें, वीडियो को हमारे अपने दोस्तों से शेयर करें, और टेलीग्राम से भी मोटी वेलिश के आप जरूर जुड़ जाएं, क्योंकि हर एक lecture के बाद, हर एक lecture के बाद, PDF इसका अपलोड कर दिया जाता है, वहाँ पर हमने हमारी टीम से कहा रखा है, वो PDF इसका अपलोड क याद रखें, सिर्फ 13 जुलाईत के ओफर है, लव यौ लॉट, हाव ग्रेट नाइट